श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, 28 फरवरी फाल्गुन मास मंगलवार का उपाय पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा का आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक इस छोटे से उपाय को अच्छे से समझेंगे, उसके बाद आप यह उपाय करिएगा। किस प्रकार से करना है, किस समय करना है, फाल्गुन मास की इस नवमी तिथि की महत्वता को समझते हुए आपको यह उपाय करना है। खास करके अगर आप सास बहू के बीच में बिल्कुल प्रेम नहीं रहता है, झगड़े होते रहते हैं, वाद विवाद होते रहते हैं और इसी कारण घर में परिवार में तनाव का माहौल रहता है, तो इस छोटे से उपाय को अगर सास बहू में से कोई भी एक व्यक्ति करेगा तो आपकी यह समस्या बिल्कुल पूर्णतः रूप से समाप्त होगी। साथ ही में बाबा महाकाल की अपार कृपा आपको मिलेगी। सास बहू में से दोनों में से कोई एक यह उपाय कर सकता है, वहीं अगर दोनों करें तो और भी शुभ रहेगा। कोशिश करिएगा कि दोनों जने इस उपाय को करें साथ मिलकर। यह उपाय अगर आपने कर लिया तो फाल्गुन मास की इस मंगलवार नवमी तिथि की महत्वता पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने कई बार अपनी कथा के दौरान बताई है। तो आइए समझते हैं इस उपाय को आप किस प्रकार से करेंगे, कब करेंगे, विधिवत रूप से समझते हैं। देखिए, सबसे पूर्व आपको क्या करना होगा कि एक चुटकी हल्दी आपको ले लेनी है, एक चुटकी हल्दी और एक शुद्ध लोटा जल ले लीजिएगा। इन दोनों सामग्री को लेकर किसी भी नज़दीकी शिव मंदिर में आप चले जाइएगा। शिव मंदिर में जाने के बाद जो चुटकी हल्दी आप अपने साथ लेकर आए हैं उसे शिवलिंग के इन इन स्थानों पर आपको गिरा देनी है। सबसे पूर्व चुटकी हल्दी आपको शिवलिंग के ऊपर गिरा देनी है, चुटकी हल्दी उसके बाद माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर गिरा देनी है। उसके बाद शुद्ध लोटा जल लेकर बिल्कुल पतली धार से दाहिने हाथ से आपको शिवजी को जल अर्पित करना है। बिल्कुल पतली धार से शिवजी को जल अर्पित करिएगा विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक। फाल्गुन मास की इस नवमी तिथि की महत्वता को समझते हुए आपको यह उपाय करना है, विधिवत रूप से करिएगा। सास बहू दोनों में से कोई भी कर सकता है, अगर दोनों करते हैं तो बहुत ही शुभ रहेगा। आपके बीच में जो वाद विवाद होते हैं, तनाव रहता है, तो वह पूर्णतः रूप से दूर होगा। बाबा महाकाल की अपार विशेष कृपा आपको प्राप्त होगी। अगर आप इस उपाय से जुड़ी हुई और कुछ विशेष जानकारियाँ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। पंडित प्रदीप जी मिश्रा के ऐसे ही उपाय आगे भी जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।